हेलो दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको 10 दुर्लभ प्रकार की मछलियां दिखाने जा रहा हूं जिन्हें आप aquarium में रख सकते हैं। तो चलिए बिना समय बर्बाद किए शुरू करते हैं। जबकि मछली पालन के शौक में लोकप्रियता की बात आती है तो कुछ मछलियां हमेशा सर्वोच्च स्थान पर रहती हैं। बहुत से लोग अपने tank के लिए कुछ विदेशी और अद्वितीय की तलाश में हैं। अक्सर दुर्लभ मछलियां केवल विशेष खुदरा विक्रेताओं के माध्यम से बेची जाती हैं, जैसे स्थानीय मछली स्टोर और विशेष ऑनलाइन दुकानें। यदि आप अपने aquarium में रखने के लिए एक दुर्लभ मछली की तलाश कर रहे हैं तो ये कुछ सर्वोत्तम विकल्प हैं, चाहे आप किसी भी प्रकार का मीठे पानी का tank रखें। एक, Zebra Shovelnose Catfish. यदि आप ऐसी कैटफिश की तलाश कर रहे हैं जो न केवल बड़ी हो बल्कि आकर्षक भी हो, तो Zebra Shovelnose Catfish वही हो सकती है जिसकी आपको तलाश है। कैद में रखने पर इन मछलियों की लंबाई दो से तीन फीट तक पहुंच सकती है, हालांकि कुछ की लंबाई चार फीट तक पहुंचने की सूचना मिली है। वे शिकारी कैटफिश हैं जिन्हें बड़े tank साथियों के साथ रखा जाना चाहिए जिन्हें वे नहीं खा सकते हैं। यदि आप इनमें से किसी एक को बिक्री के लिए और स्टॉक में ढूंढने में कामयाब हो जाते हैं तो आप कम से कम पंद्रह हजार रुपये खर्च करने की उम्मीद कर सकते हैं। दो, zebra plecostomus. Zebra plecostomus उन आम प्लीकोस का चचेरा भाई हो सकता है जिन्हें आप हर पालतू जानवर की दुकान में देखते हैं, लेकिन उनके सुंदर जेब्रा पैटर्न वाले स्केल उन्हें अद्वितीय और खोजने में कठिन बनाते हैं। हालांकि वे छोटी pleco प्रजातियों में से एक हैं जो केवल चार इंच तक ही पहुंच पाती हैं, फिर भी उन्हें एक tank की आवश्यकता होती है जो कम से कम बीस गैलन का हो। वे आमतौर पर शांतिपूर्ण मछलियां हैं और उन्हें एम्बर टेट्रास सहित उनसे छोटे tank साथियों के साथ रखा जा सकता है। Zebra pleco पर पंद्रह हजार रुपये से अधिक खर्च करने के लिए तैयार रहें, कुछ एक लाख रुपये से अधिक में बिकते हैं। तीन, नीली आंखों वाला प्लेकोस्टोमस। नीली आंखों वाला प्लीकोस्टोमस दिखने में आम pleco के समान होता है, लेकिन इसका शरीर भारी और चमकदार फिरोजा आंखें होती हैं। यह एक अनाड़ी तैराक है, लेकिन यह अपना अधिकांश समय अपने वातावरण के निचले भाग में बिताता है। क्योंकि वे लंबाई में तीस इंच तक पहुंच सकते हैं, वयस्क होने पर इस मछली को कम से कम एक सौ बीस गैलन के tank की आवश्यकता होती है। इनमें से एक मछली को बीस हजार रुपये या उससे अधिक में बेचने के लिए तैयार रहें। चार, प्लेटिनम अरोवाना। प्लेटिनम एरोवाना एक बेहद आक्रामक और शिकारी मछली है जिसकी लंबाई चार फीट तक हो सकती है। एरोवाना कई किस्मों में आता है, जिसमें प्लेटिनम रंग ढूंढना सबसे कठिन और सबसे महंगा है। जबकि आप इन दुर्लभ वस्तुओं में से एक के लिए एक लाख पचास हजार रुपये से अधिक खर्च करने की उम्मीद कर सकते हैं, प्लेटिनम एरोवाना दुनिया की सबसे महंगी मीठे पानी की मछली का रिकॉर्ड रखती है, जो चार सौ शून्य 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 डॉलर यानी तीन करोड़ अट्ठाईस लाख रुपये में बिकी है। एरोवाना मछली एशियाई देशों में बेहद लोकप्रिय है और अमेरिका में इसे ढूंढना बहुत मुश्किल हो सकता है।
पाँच, गोल्डन गार। गोल्डन गार मछली की एक व्यक्तिगत प्रजाति नहीं है, बल्कि वास्तव में एक गार मछली है जिसमें एक अप्रभावी जीन होता है जिसके कारण मछली एक सुंदर सुनहरे रंग की हो जाती है। गार प्रागैतिहासिक मछली है और कई लोग उनके लिए मछली पकड़ते हैं। यदि आप उन क्षेत्रों में मछलियां पकड़ते हैं जहां गार रहते हैं, तो आप अपने लिए गोल्डन गार ढूंढने में भाग्यशाली हो सकते हैं। बिक्री के लिए गोल्डन गार ढूंढना बेहद मुश्किल हो सकता है और यदि आपको कोई मिलता है तो आप कम गुणवत्ता वाले रंग वाली मछली के लिए कम से कम पैंतीस हजार रुपये खर्च करने की उम्मीद कर सकते हैं। उच्च गुणवत्ता वाली मछली आठ लाख रुपये से अधिक में बिक सकती है। इसकी उच्च स्तर की आक्रामकता के कारण गोल्डन गार के लिए टैंक साथी ढूंढना मुश्किल हो सकता है। छह, polka dot stingray. Polka dot stingray निश्चित रूप से अपने ध्यान आकर्षित करने वाले रंग और असामान्य शरीर के आकार के कारण सभी का ध्यान आपके aquarium की ओर आकर्षित करेगा। हालांकि इन मछलियों की लंबाई 30 इंच तक हो सकती है, लेकिन इनकी चौड़ाई 18 इंच तक हो सकती है। प्रारंभ में एक युवा पोल्का डॉट स्टिंगरे को कम से कम 75 गैलन के टैंक में रखा जा सकता है, लेकिन वयस्क होने तक इन मछलियों को कम से कम 125 गैलन की आवश्यकता होती है, जिसमें 150 गैलन या अधिक को प्राथमिकता दी जाती है। उन्हें तैरने और खेलने के लिए बहुत सारी जगह की आवश्यकता होती है। इस मछली के पोल्का डॉट रंग के कई रूप हैं और आप उम्मीद कर सकते हैं कि कीमतें तीस हजार रुपये से शुरू होंगी। सात, peppermint angelfish. Peppermint angelfish aquarium शौक में सबसे अधिक मांग वाली मछलियों में से एक है और उन्हें ढूंढना बेहद मुश्किल हो सकता है। इस वजह से मछली पालन के शौक में इन्हें सबसे महंगी मछलियों में से एक माना जाता है। उनकी दुर्लभता के कारण आप peppermint angelfish खरीदने में कुछ हजार रुपये खर्च करने की उम्मीद कर सकते हैं, जिनमें से कुछ 24 लाख रुपये तक में बिकती हैं। ये खारे पानी की मछली छोटी हो सकती है, पूर्ण विकसित होने पर लगभग तीन इंच की हो सकती है, लेकिन इसे कम से कम 55 गैलन टैंक स्थान की आवश्यकता होती है। आठ, mask angelfish. Masked angelfish peppermint angelfish की तुलना में कम दुर्लभ है, लेकिन इसे ढूंढना अभी भी मुश्किल है। ये रीफ मछली लंबाई में सात इंच तक पहुंचती है और इसके लिए कम से कम सत्तर गैलन के टैंक की आवश्यकता होती है। ये काफी शर्मीली होती है, इसलिए ये सुनिश्चित करने के लिए कि आपकी मछली खुश और स्वस्थ रहे, टैंक साथियों का चयन सावधानी से करें। अपने पेपरमिंट चचेरे भाई की तरह masked angelfish हजारों रुपये में बिकती है, कुछ पंद्रह लाख रुपये तक में बिकती है। हालांकि सफल बंदी प्रजनन कार्यक्रम स्थापित होने शुरू हो गए हैं, इसलिए वे लंबे समय तक दुर्लभ और अत्यधिक महंगे नहीं रह सकते हैं। नौ, अरापाइमा। अरापाइमा न केवल एक दुर्लभ मछली है, बल्कि इसे अस्तित्व में मौजूद सबसे बड़ी मीठे पानी की मछली में से एक माना जाता है। यदि आप इन राक्षसों में से एक को घर लाने में कामयाब होते हैं, तो आप एक ऐसी मछली की उम्मीद कर सकते हैं जिसकी लंबाई 10 फीट और वजन 400 पाउंड से अधिक हो। कम से कम एक अरापाइमा को एक शून्य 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 गैलन टैंक की आवश्यकता होती है, लेकिन दो पाँच सौ गैलन या अधिक बेहतर है। अन्य बड़ी मछलियां, विशेष रूप से अमेज़न नदी बेसिन में पाई जाने वाली मछलियां, अक्सर इन मछलियों के लिए अच्छे टैंक साथी साबित होती हैं। आप एक युवा अरापाइमा के लिए कम से कम पाँच हजार रुपये खर्च करने की उम्मीद कर सकते हैं, लेकिन कुछ पाँच लाख रुपये तक में बिकते हैं। दस, रॉयल क्लाउन लोच।
रॉयल क्लाउन लोच दिखने में क्लाउन लोच के समान है, लेकिन रॉयल क्लाउन एक बड़ी मछली है, जिसकी लंबाई 18 इंच तक होती है और इसके लिए कम से कम 100 गैलन के टैंक की आवश्यकता होती है। कई लोचों की तरह इन मछलियों को आरामदायक और खुश रखने के लिए उन्हें हमेशा समूहों में रखा जाना चाहिए। जबकि आप रॉयल क्लाउन लोच के लिए लगभग दस हजार रुपये खर्च करने की उम्मीद कर सकते हैं, ये ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि आपको एक बड़े मछली घर के साथ साथ कम से कम तीन मछलियों के समूह की आवश्यकता होगी। निष्कर्ष, दुर्लभ मछलियों को ढूंढना मुश्किल हो सकता है और जब आप उन्हें ढूंढ लेते हैं तो आप एक घर लाने के लिए एक अच्छा पैसा खर्च करने की उम्मीद कर सकते हैं। हालांकि गंभीर मछली पालकों के लिए ये निवेश बिल्कुल सार्थक है। यदि आप किसी दुर्लभ मछली में निवेश करने का निर्णय लेते हैं तो सुनिश्चित करें कि आपकी मछली के घर आने से पहले आपका टैंक पूरी तरह से तैयार हो और जाने के लिए तैयार हो, ताकि आप उन्हें स्वस्थ रख सकें और उन्हें उनके नए घर में सुरक्षित रूप से स्थानांतरित करने में मदद कर सकें।